वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अगुवाई में हुई जीएसटी काउंसिल की 52वीं बैठक में कई बड़े फैसले लिए गए। जीएसटी काउंसिल ने मोटे अनाज से बने प्रोडक्ट्स पर 5% टैक्स लगाने का फैसला लिया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि 70% मोटे अनाज के आटे को खुला बेचा जाए तो इस पर 0% जीएसटी लगेगा, लेकिन इसे पैक करके बेचने पर 5% जीएसटी लगेगा। गौरतलब है कि पहले इस पर 18% जीएसटी लगता था, लेकिन काउंसिल की फिटमेंट कमेटी ने टैक्स छूट की सिफारिश की थी। इसी के बाद ये फैसला लिया गया है। मोटे अनाज का आटा अपने पोषण और स्वास्थ्य लाभों के लिए जाना जाता है। पीएम मोदी के नेतृत्व में मोटे अनाज को प्रोत्साहित करने के लिए राष्ट्रव्यापी अभियान भी चलाया जा रहा है। इसके अलावा काउंसिल ने शीरा पर जीएसटी 18% से घटाकर 5% करने का फैसला किया है। जीएसटी काउंसिल ने सरकारी अधिकारियों को आपूर्ति की जाने वाली water supply, public health, solid waste management के अलावा स्लम सुधार और उन्नयन की सेवाओं को जीएसटी में छूट दे दी है। जीएसटी काउंसिल ने अल्कोहलिक शराब के निर्माण के लिए आपूर्ति किए जाने पर एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल यानी ENA की छूट को भी मंजूरी दे दी है। अनाज आधारित और गुड़ आधारित ENA दोनों को जीएसटी से छूट दी जाएगी। बैठक में गेमिंग कंपनियों के समर्थन में दिल्ली की वित्त मंत्री आतिशी ने ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों को दिए गए 1.5 लाख करोड़ रुपए के टैक्स चोरी के नोटिस को खत्म करने की मांग की। दिल्ली की वित्त मंत्री ने कहा कि ऑनलाइन गेमिंग क्षेत्र 50,000 युवाओं के रोजगार का जरिया है और ये 17,000 करोड़ का विदेशी निवेश आकर्षित करता है।
एक इंडस्ट्री जिसकी रेवेन्यू है 23,000 करोड़, आप उस इंडस्ट्री को 1.5 लाख करोड़ के अगर आप टैक्स नोटिस भेज देंगे तो ये क्या है? ये उस इंडस्ट्री को खत्म करने का तरीका है। ना सिर्फ इतना, ये दिखाता है कि हमारे देश में, ये सारे फॉरेन इन्वेस्टर्स को दिखा रहा है कि हमारे देश में एक अनसेफ, इरेटिक इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट है। तो क्यों कोई फॉरेन इन्वेस्टर इंडियन स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करना चाहेगा?
जीएसटी काउंसिल की 52वीं बैठक में राज्यों के वित्त मंत्रियों ने शिरकत की और अपनी बात रखी।